हलो गाइज वेलकम बेक टू में चैनल पर्मी ब्यूटी वर्ट तो कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्त और मस्त होंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो राइज आज की वीडियो जो हमारी है लेग वैक्सिंग से रिलेटिड बताती हूं और साथ में यूज कैनाने प्री वैक्सिंग जैल जब भी अपरेका लिए लीडिदेब्स यूजरी है इस सिस्किन बिल्कुल नीटांट प्लीड हो जाती है इसो मोस्च्ट्र लेवल कंड्रोल में आ जाता है और वेक्स के में बिल्कुल भी चिपकती नहीं है तो आपके पास रिकागी wax के साथ इस प्री waxing gel का होना भी बहुत जरूरी है पोटकिद और हमने लिया है टेलकम फॉडर बी आपने जरूर लेना है प्री waxing gel के बाद आप टेलकम फॉडर के अप्रिकेशन करेंगे वैक्सिंग नाइक का यूस किया है मैं स्टील का वैक्सिंग नाइक यूस करते हूं आप बूदर जाए कई hypocrite जिसमें उस दियूकर एड़े क अपने इस बाग तीन है कि हमेशा मोटे वाली वैक्सिंग वैक्सिंग यूस करें जो बीच में अटके नहीं और बीच में फटे भीना जिसे क्लाइंट इसली आपसे वैक्सिंग करवा ले तो आपने इस तक बात का ध्यान देना है हमेशा अच्छी कंपनी के प्रोडेक्ट यूज करें और हमने यूज किया है वैक्स गरम करने के लिए वैक्स लीटर का ये सा काफी हैवी ग्रोथ है इससे पहले इन्होंने कभी भी कोई वैक्स नहीं करवाई ना सिंपल वैक्स ना रिका वैक्स फर्स टाइम वैक्सिंग करवाने जा रही हैं ये इनकी एज है 22 इयर्स और काफी हैवी हैर्स है इनकी और यह चाहते हैं कि दीरे दीरे इनकी हैर तो इसलिए हमने इनके लिए यूज की है रिका वैक्स रिका की वाइट चोकलेट वैक्स बहुत अच्छी है एवरी टाइप ऑफ स्किन को सूट करती है और इस वैक्स को यूज करने से पहले आपने हमेशा प्री वैक्सिंग जेल लगाना है जो मैं आपको अब दिखाने जा हूं सबसे पहले देखें कि आपकी क्लाइंट की सकिन में वैक्स नहीं कर सकते अगर आपके पालर में 18 है तो आप इसली वैक्स कर लेंगे क्योंकि स्वैटिंग कंट्रोल में आ जातीए अगर पालर में फ焰मेंशी नहीं है तो आप पहले बहुत से से icing करें दैन आपने चेक करना है कि monster control में आ जाए उसके बाद आपने यूज करना है pre waxing gel प्री मैंने पहले रिखा wax का करने से पहले जब भी आप रिखा wax का यूज करें तो हमेशा pre waxing gel का जुरूर यूज करें इस प्री वैक्सिंग जेल को यूज़ करने से क्या होता है जो हमारी स्किन होती है काफी नीट एंट क्लीन हो जाती है क्योंकि और जब हम स्किन पर ेक्स करते हैं तो वैक्स स्किन में बिल्कुल चिपकती नहीं है उसके बाद मैंने यूज किया है tailcam powder का तेल कम powder का भी आपने बहुत अच्छे त्रिक्पे से यूज करना है फिर wax की application करनी है guys हमेशा wax की application hair की direction के हुसाब से करनी है पतली पतली layer लगाएं wax की और उसके बाद आपने waxing strip लगानी है and opposite यानि उल्टी दिशा में waxing strip को pull कर देना है जब भी आप रिका wax का यूज़ करते हैं चाहे कोई भी wax यूज़ कर रहे हैं आपने wax के temperature का भी ध्यान रखना है तो जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है उस तरीके से आपने waxing strip को एकदम से pull कर देना है और मेरी client first time waxing करवा रही है तो इन्हें waxing करवाते हैं time थोड़ा सा डर भी लग रहा था क्योंकि waxing अगर हम first time करवाते हैं तो लगता ही है अच्छी company की हमने waxing strip यूज़ की है तो आपकी पटियां बीच में बार बार फटेंगी पर मेरे साथ ऐसा issue नहीं होता कई बार हो जाता है जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया क्योंकि रिका wax थोड़ी सी हाड होती है जब आप घुटने की wax करते हैं तो आपने इस बात का ध्यान देना है कि घुटने को इस तरीके से टर्न कर लेना है ताकि प्रोपर तरीके से wax की application हो जाए देन आपने waxing strip लगानी है एंड opposite direction में waxing strip को pull कर देना है waxing strip को हमेशा एक जटके से pull करना है अगर आप रिका wax का यूज़ कर रहे हैं और अब हम आगे हैं गुटने से नीचे के side में महाँ पर आपने wax की application थोड़ी सी ठीक करनी है क्योंकि यहाँ पर hairs ठीक होते हैं तो इस बात का ध्यान रखते हुए ही आपने wax की application करनी है guys सारे में wax की application ना करें क्योंकि इनके लंबे-लंबे hairs हैं एक दूसरे से hair उलज कर बीच में आ गए तो problem होगी तो आप चकोर में जैसे की चोरस में मैं waxing strip लगा रही हूँ उसी तरीके से waxing strip लगाएं एंड opposite direction में pull कर दें देखे कितने अच्छे तरीके से इनकी wax होती चारी है सारे के सारी hairs remove हो रहे है wax करवाने से काफी सारे benefit होते है इससे skin की tanning बहुत अच्छे तरीके से remove हो जाती है skin के dead cells remove हो जाते है unwanted hairs तो remove होते ही है तो बाते करते करते मेरे client की almost black waxing का procedure one side का complete होने मला है और guys अगर आप मेरे channel पर first time visit कर रहे हैं तो मेरे channel पर आपको waxing से related shaving से related काफी सारी videos मिल जाएंगी और मैंने अपने channel पर bleach से related facial से related हर type की video अपने channel पर upload कर रखी है अगर आपने अभी तक channel पर visit नहीं किया तो please एक बार channel पर visit करें अगर आपको मेरे channel की video अच्छी लगती है तो video को like करें, share करें साथ में channel को subscribe भी कर दें और bell icon को जुरूर प्रेस करें ताकि आने वाली latest video की notification आपको time to time मिलती रहे गाईज अगर आप Rika wax का यूज़ कर रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान दे जब भी आप Rika wax यूज़ करें तो wax हो जाने के बाद आपने skin को clean करने के लिए कभी भी पानी का यूज़ नहीं करना क्योंकि Rika wax को पानी से remove नहीं किया जा सकता इसके लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा coconut oil या फिर आप यूज़ करेंगे Rika का after waxing gel जो की आपको जब आप Rika की wax purchase करेंगे तो वहाँ से purchase करना पड़ेगा क्योंकि यही दो product ऐसे हैं जिससे की Rika wax को remove किया जा सकता है कोई body oil या body lotion भी यूज़ कर सकते हैं पर पानी का यूज़ नहीं करेंगे और Rika wax को करने के बाद भी आपने 5-6 घंटे तक skin में पानी नहीं लगाना Rika wax जो वह है hair growth भी कम होनी शुरू हो जाती है hair काफी लेट आता है मेरे चैनल पर काफी लंबे टाइम से यह भी कमेंट आ रहा है मैं wax की क्या charge है क्या cost है तो गाईज मेरे बताने से कुछ नहीं होता क्योंकि area wise सब के price होते हैं अगर आप किसी भी ऐसे area में रहते हैं जहां की छोटे मोटे पालर है तो वहाँ पर rate काफी कम हो जाती है तो आप अपने आसपास के पालर से या salon पर जाकर price पूछ सकते हैं कितना है अगर मेरे पास कोई pull leg wax करवाता है तो Rika wax का price रहता है 500 rupees और hand wax का भी with underarms 500 rupees रहता है अगर pull body Rika wax करवाई जाती है तो price रहता है 3000 rupees गाइस प्रोपर तरीके से wax की जाती है और उसके बाद अच्छे से body oil की massage दी जाती है तब इतना price लगता है otherwise simple wax कोई करवाता है जैसे aloe vera wax होगी तो इसका price रहता है 1500 to 2000 rupees तो यह आपके area के हिसाब से होता है कोई कितना price लेता है तो आप इस बात को यहां से पूछ करना आपने आसपास के area में price का पता करें आपको easily पता चल जाएगा क्योंकि हर शहर का हर area का rate अलग-अलग होता है तो आप उस हिसाब से rate का पता कर सकते हैं वैक्सिंग हो जाने के बाद हमने coconut oil से बहुत अच्छे तरीके से इनकी skin में मसाज दे दी थी और अगर आपको वीडियो useful लग रही हो तो प्लीस वीडियो को like जरूर करना तो मिलते हैं आप से किसी next वीडियो में वीडियो को पूरा वोच करें में थैंक्स पर वोचिंग को पूरा वोच दो पूरा वोच्छे को पूरा वोच्छे को पूरा वोचिंग झाल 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 झाल